पवन तनय संकट हरण मंगल मूर्थिरू राम लखन सीया सहित तृदय वसहु सुरोभू भक्त जनो आज हम श्री राम भक्त हनुमान जी की अनेक अनेक लीलाओं का वर्णन करने जा रहे हैं कि कैसे राम भक्त हनुमान जी ने अपने राम भक्त होने का समय समय पर प्रमान दिया और सुन्दर काण में तो हनुमान जी की अनेको लीलाओं का बड़े ही विस्तार से वर्णन मिलता है हम भी हनुमान जी की उन्ही लीलाओं का कुछ वर्णन करेंगे तो मेरे साथ अत्यंत श्रद्धा विश्वास से बोलिए बुलिये सियापती राम चंद्र भगवान की जे बुलिये राम भक्त हनुमान की हनुमान बज रंग बलकारी दिन की महिमा सबसे न्यारी राम भक्त है बड़े निराले मासीता के पास में आए देखा रही सिंदूर लगाए मासीता से लगे पूछने आप वे ये क्या भरा आपने मासीता उनसे लगी कहने ये सिंदूर लगाया मैंने रखती हूँ जो इसे लगा कर रभू होते हैं बसन देखकर हनुमान ने निश्च किया है ये सिंदूर तो थोड़ा सा है अपनी पूरी देह में रंग लूँ और प्रभू को प्रसंद कर लूँ भक्तजनू श्री हनुमान जी की इन ही लीलाओं में से एक प्रसंग है कि माता सीता अयोध्या में आईने के समक्ष बैठकर श्रिंगार कर रही थी तो उन्होंने एक चुटकी भर सिंदूर लेकर अपनी मांग में सजा लिया हनुमान जी मा सीता को श्रिंगार करते हुए देख रहे थे उन्होंने पूछा ए मां ये आपने मांग में लाल-लाल क्या लगाया है तब माता सीता उनसे कहने लगी पुत्र हनुमान ये सिंदूर है जो मेरे सुहाग की निशानी है इसे लगाने से तुम्हारे प्रभु श्री राम अत्यंत प्रसंद होते हैं जब श्री हनुमान जी ने मन में सोचा कि अगर एक चुटकी भर सिंदूर से प्रभु राम प्रसंद हो जाते हैं तो मैं प्रभु राम को अत्यंत ही प्रसंद करूँगा मा सीता ने लगा लिया जो थोड़ा सा सिंदूर ही है वो मैं भी उन्हें खुश देखना चाहूं रेकर के सिंदूर वो आए और देह पर लिया लगाए होंगे प्रभू इसे प्रसन देख कर नाचे रहे है उचल उचल कर शिरी राम ने देखा जो उन्हें हनुमान से लगे पूछने तुमने क्यों सिंदूर लगाया बोले मा सीता ने बताया वो थोड़ा सिंदूर लगाए प्रसन आप ही तब हो जाए आप रहें प्रभू सदा ही परसन कभी रगा सिंदूर से ये तन भक्त जनों हनुमान जी की इतनी सी बात सुनकर माता सीता और प्रभू श्री राम मुस्कुराने लगे और उन्हें वर्दान दिया कि है हनुमान जो श्रत्धा भाव से आपको हर मंगल और शनी को सिंदूर अर्पित करेगा आप उन सभी की मनो कामनाय पूर्ण करेंगे उसी दिन से भक्तों श्री हनुमान जी को सिंदूर अतिप्रिय है इसलिए भक्त जन हनुमान जी को सिंदूर अर्पित करते हैं सिया राम से बरहे पाया जाए तभी सिंदूर चढाया जो भी इने सिंदूर चढाते हैं राम प्रभु का बरदान है तब करते सिंदूर स्नान है अपने प्रभु को सब कुछ माने मुख से राम राम ये कहते सेवा में सदातत पर रहते राम भक्त श्री हनुमान है राम प्रभु के काज सवारे भाई है भरत बराबर प्यारे बगतों के हैं सदा सहाई अगली कथा को जिस प्रकार से है भक्तों एक बार हनुमान ची ने भीम बली के अभीमान को चूर चूर कर दिया था बात उस समय की है जब भीम को अपनी शक्ती पर बहुत अभिमान हो गया था वो अपनी शक्ती के बल में सदा चूर रहते थे और बड़े बड़े पत्थनों को मुष्ठी से चूर चूर कर दिया करते थे मन ही मन सोचते थे कि मुझ से शक्ती शाली तो कोई योधा नहीं होगा तब हनुमान ची एक व्रिध वानर के रूप में उनके मार्ग में लेट गए और अपनी पूँच को फैला दिया धीम इस पर क्या कहते हैं आईए सुनते हैं कौन तुम व्रिध हो वानर यूँ बैठे तुम पूँच फैला कर मेरे लिए रास्ता चोड़ो धीम बोले है बड़े धीम से आपने ये कहा था मेरी व्रिध है बहुत अवस्था पूँच हो गई मेरी भारी किसे भी उठाना सकता तुम तो बड़े ही बलवान हो बड़ा मुझ पर ये ऐसान हो पूँच को मेरी तुम उठा दो काम मेरा आसान हो धीम को दयवानर पे आई जो ही पूँच उठानी चाही अपना बल पूरा लगा दिया पूँच नहीं गई पूँच उठाना तो दूर हिला तक नहीं पाए भीम बली को अत्यंत लज्जाई और उनका सारा अभिमान एक ही पल में चून चून हो गया फिर उन्होंने सोचा ये वानर कोई साधारण वानर नहीं हो सकता अवश्य ही ये कोई महात्मा या स्वयम प्रभू के सेवक हैं जो मेरा अभिमान दूर करने ही तू यहां हाएं भीम बली ने हाध जोड़कर उनके समक्ष प्रार्थना करी भक्तों भीम ये गोले हाध जोड़कर आप नहीं साधारण वानर क्रिपा करके मुझे को बतलाईए अपना असली रूप दिखाईए अभिमान जो मुझे को हुआ है उसे आपने दूर किया है मैं तो आपको शीष जुकाऊं असली रूप देखे न चाहूं आपने अपना रूप दिखाया भीम बली ने शीष जुकाया बोले राम भक्त हनुमान हो सुईकार मेरा प्रणाम हो अभिमान वश हुआ है जो भी भूल कि मैं चाहता हूं माफी भीमन जो की चमाया चना अजरंगी को बड़ा माझना भक्त जनों इसी प्रकार से एक बार अर्जुन को भी अपने सर्व स्रेष्ट धनुर्धन होने का अभिमान हो गया था एक बार विच्रण करते हुए अर्जुन एक नदी के तड़ पर आये और नदी के उस पार जाने हे तू उन्होंने अपना कांडीव निकाल कर नदी पर पाणों का एक पुल बना दिया अपने ही पनाय हुए पुल को देखकर अर्जुन मन ही मन हरशित हो रहे हैं और सोच रहे हैं मैंने इस नदी के उपर इतना मजबूत पुल बनाया है तो प्रभु श्री राम तो मुझसे भी अच्छे धनुर्धर थे उन्होंने सागर के उपर पत्थरों से से तू क्यों बनाया यदि वो चाहते तो बाणों का पुल भी बना सकते थे उन्हें मन ही मन शंका होने लगी क्या प्रभु श्री राम मुझ जैसे श्रेश धनुर्धर के आगे कुछ नहीं थे अरजुन के मन का हाल श्री हनुमान जी ने जान लिया भक्तों और वाना रूप में उनके समक्ष आ गए अरजुन के समक्ष आकर श्री हनुमान जी पुल की बढ़ाई करने लगते हैं वाह धनुर्धर वाह कितना मजभूत पुल बनाया है यह सुनकर अरजुन मन ही मन प्रफुलित होते हैं और उनको अपने सर्व स्रेष्ट धनुर्धारी होने का अभिमान होने लग जाता है भक्तों स्रेष्टू हुमान जी मैं धनुर्धारी देख लिए तुमने शक्ती हमारी ऐसा है से तू मैंने बनाया आज तक कोई बनान पाया शिरी राम भी तो थे धनुर्धत राह में उनकी आया सागत चिलाओं का से तू बनवाया से तू बना करके बाणों का जा सकते थे वो तो लंका जब लंका पर करी चड़ाई अभीमान अर्जुन को हुआ है अनुमान ने जान लिया है दूर अहम करने की खाते भूली उनकी पास में आकर भरतों अर्जुन का ये भारी अभीमान देकर अनुमान जी उनसे आकर कहने लगे हे अर्जुन वास्तव में प्रभू श्री राम जी आपसे श्रेष्ट धनुर्धर थे वो भी आपकी तरहे सागर पर बाणों का सेतु बना सकते थे परन्तु उनकी सेना में अठ्यंत शक्तिशाली वानर थे बाणों का सेतु उस वानर सेना का भार सहन नहीं कर पाता फिर लंका पर चड़ाई कैसे कर सकते थे श्री हनुमान जी की यह बात सुनकर अर्जुन उनसे कहने लगे हे वानर मैंने बाणों का इतना मजबूत जो यह सेतु बनाया है इसके उपर से प्रभू श्री राम की सारी सेना गुजर सकती थी इसका कुछ भी नहीं बिगड़ता तब श्री हनुमान की बोले नहीं नहीं धनुर धर यह सेतु तो मुझ अकेले वानर का भार भी नहीं उठा सकता फिर भला प्रभू श्री राम की सेना का भार कैसे उठा सकता था अर्जुन कहने लगे यदि ऐसा है तो तुम इस सेतु के उपर से चल कर दिखाओ हनुमान जी जैसे ही सेतु के उपर चले भक्तों वो पुल तिनके की तरह तूट कर दिखर गया और इस तरहे श्री हनुमान जी ने अर्जुन का अभिमान चून चून कर दिया भक्तों चूर मेरा अभिमान किया है आपने ये एहसान किया है मैंने आपको ना पहचाना साधारण पर नहीं आप है मन में मेरे पश्चा ताप है रूप आपका जानना चाहता अनुमान कहने लग अरजुन जानना चाहता है तो फिर सुन तुमसे भी ना मैं अनजान हूँ राम हत में दो हनुमान है जो अपना है रूप दिखाया अरजुन ने फिर शीश नवाया और चरणों में किया प्रणाम है ऐसे राम दूद हनुमान है भक्त जनुम इस तरह हनुमान जी की अनेको नेको लीलाए है जिन में से कुछ लीलाओं का वर्णन हमने इस संगीत में कथा के माध्यम से किया है मैं आशा करता हूँ के आपको राम भक्त हनुमान जी की लीलाओं का यह वर्णन अत्यंत पसंद आया होगा फिर भी यदि इन लीलाओं को कहने सुनने अत्वा गाने में कोई तुटी रह गई हो तो मैं पूरी टीम के साथ हनुमान जी के चर्णों में शमा प्रारती हूँ एक बार दोनों हाथ उठा कर सच्ची प्रेम और शद्धा से मेरे साथ बोलिये बोलिये भगवान श्री राम चंदर जी महराज की बोलिये परमराम भक्त हनुमान जी की हम अंजनी सुत बजरंग बली की कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हम अंजनी सुत बजरंग बली की कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भरते हनुमार तुम तो हो बड़े बले मार हे राम भरते हनुमार तुम जो हो बड़े बले मार गौत मेरे सीन शाप दिया था माता अंजनी को कहने लगे कि तुम कुमारी माता बन जाओ बोली अंजनीर स्वर्य मैं होने ना दूंगी अपने आपको एक गुफा में मैं बंद कर लूंगी किसी पुरुस को देखो ना मैं ये होगा कैसे जाएगा ये शाप तुम्हारा बेर था ही ऐसे अपने आपको एक गुफा में उसने बंद किया छोटा सा एक छित्र था बस जिसमें आए हवा हुआ है क्या फिर इस से आगे तुम्हें बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई बरत समान जिन्हें स्रीराम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमार तुम तो हो बड़े बल्यवार मोहनी रूप जो विष्णो जी ने भोले को दिख लाया कामवेग फिर भोले जी को रूप देख चड़े आया कामवेग अब भोले जी से रोका ना जाए प्रम्हा जी ने फिर बत लाया उनको एक उपाए गुफा अंजना बैठी जिसको गवतमरिसी का साप कान में उसके डालो बिंदू जाकर भोले आओ कामवेग ये आपका तो यूँ व्यर्त न जाएगा गवतमरिसी का साप भी भोले सच हो जाएगा गुफा द्वार पर जाकर भोले अलग जगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हें स्रीराम बुलाते हैं तम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमान तुम तो हूँ बड़ बर्वान हे राम भक्त हनुमान तुम तो हूँ बड़ बर्वान बोले जी की अलग जो अंजना के कान पड़ी पैठी धान लगा कर थी वो सुनकर हुई खड़ी बोली अंजना जोगी मुझको बाहर नायाना वंग करना है शाप्रसी का मैंने है ठाना कहने लग भोले हैं देवी हमें लगी है प्याँ पानी पीने से पहले तुम्हें मंत्र देंगे खाँ अपने कान को इस छित्र के पास मिलाओ तुम्ह बिना तच्छिडा किसी का पानी ना पीते हैं हम कान में वो फिर अंजनी मा के वेग पढ़ाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हें स्रीराम गुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमार तुम तो हो बड़े बलवार बोली अंजनी हे जोगी ये क्या है तुमने किया सच ही हो गया साप आज जो रिषिगाउ तमने दिया कहने लगे के हे अंजनी इसको ना समझो सा ऐसे वैसे ना जोगी हम खुद है भोले ना होगा जो ये बालक वो बना बीर कहाएगा कौमार भी भंग तुम्हारा ना हो पाएगा राम भक्त इसे लोग कहेंगे और नाम हनुमा मत समझो ये श्राप है तुमको ये तो है बरदा भोले नात तो फिर कैलास पे लोटते ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हे श्री राम बुलाते हैं तम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़े बल्यान हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़े बल्यान पावन के जर्ये कान से होकर ये हैं गर्भ में आये इसलिए तो बजरंगी है पवन पुत्र कहलाएं किंतु गर्भ में पढ़ गई इनको बानर की छाया इसलिए तो बानर जैसा रूप इन्होंने बनाया पजपन से ही हुए है ये तो बड़े वीर बल्यान बोले जी ने जैसा कहा था रखा नाम हनुमान देखके एक दिन आस्मान में लटक रहा बल्यान उड़कर पहुँच गए बजरंगी ऐसा किया कमान समझ के फल वो सूरे देव को निगल ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने स्थी राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भरत्य हनुमान तुम तो हो बड़े बल्यान हे राम भरत्य हनुमान तुम तो हो बड़े बल्यान सूर्य देव को जो निगला तो हुआ घोर अंधिकार सारी ही स्रिष्टी में मच गई फिर तो हाहा का सारे देवी देव तभी तो होने लग व्याकुल हनुमत निगल गए सूरज को समझ के मीठा फल हो एक त्रित वो हनुमान के पास में फिर आए बाहर निकालो सूर्य देव को रहे है समझाए जित्डी बालक की तरहाना मान रहे हनुमान क्रोध में भरकर इंद्र देव ने वच्च लिया है तां वच्ज प्रहार से हनुमान मुर्छित हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हे स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ही राम भरत हनुमान तुम तो हूँ बड़ बल्यान ही राम भरत हनुमान तुम तो हूँ बड़ बल्यान फिर तो पवन देव ता आये सुत का जानने हाय ये क्या किया है इंद्र देव वो हुए क्रोध सेला छोटे छोटे पालक पे कर दिया वजर प्राहा मेरा भी अब क्रोध देख लो तुम और ये संसा इंद्र देव ने फिर तो दिखाया उनको अपना तो सब हुए व्याकुल पवन देव ने लिया पेक को रो सास भी लेना सब का फिर तो हो गया था दुसरवा प्रम्हा जी फिर पवन देव से बोले हाथ पसाओ हनुमान की वज्ड देह प्रम्हा जी बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई वरत समान जिन्हे स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त्य हनुमान तुम तो हो बड़े बलवान जोवन देव ने ब्रम्हा जी की लिंतीली है मार वज्ड देह का ब्रम्हा जी ने दिया उन्हें वर्दान सुर्य देव हनुमान के मुख से फिर आए हैं बाहर हुआ उजाला सब देवों ने बोली जै जैकार खेलत खेलत फिर वो एक जंगल में आते हैं रिसी मूख के पुत्र देख उनको डर जाते हैं उचल कूद फिर उन्हें देख कर करने लगे हनुमान रिसी मूख से करी सिकायत फिर बच्चों ने आ रिसी मूख के साप से वो बल अपन भुलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिन्हें स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हूँ बड़ बल्मान हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हूँ बड़ बल्मान किस किंधा परवत पर फिर तो हनुमान आए वानर राज सुक्रियूने से नामे लिया मिलाएं राजा तसरत के घर जन में पुर्सों तम्स्रीरा खुसी मनाए नगरी सारी हो रह मंगलगां भोले बाल रूपी दर सन राम के चाहते हैं इसलिए हनुमान को अपने पास बुलाते हैं बोले तुम बानर बन जाओ और मैं बनू मदारी बाल रूपी राम छबी दोनों देखेंगे प्यारी बन के मदारिया योध्या में वो खेल दिखाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हे स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ही राम भरत्य हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान तेरा मभरत्य हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान चर्चा छिडी अयोध्या में एक आया अजब मदारी वानर का वो खेल दिखाए देखे नगरी सारी पुर्सोतम स्री राम खेल को देखन चाहते हैं राजा दसरत फिर उनको महलों में बुलाते हैं बोले ने फिर बजरंगी संग ऐसा खेल दिखाया बोले राम ये बानर तो है मेरे मन को भाया ये बानर तो मैं रखूंगा बोले है स्री राम लेकिन खेल दिखाकर भोले कर गए है प्रस्था माने ना स्री राम तो लेकिन रूठ ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भरत हनुमान तुम जो हूँ बड़ बलवान हे राम भरत हनुमान तुम जो हूँ बड़ बलवान राजा तस रखने फिर तो है बानर कई मगाए माने ना स्री राम वही तो बानर लेना चाहे अपने मंत्री को राजा ने खोजन है भेजा खोजत खोजत आये मंत्री पर्वत किसकिंधा वानर राज सुक्रीवन आकर उनको सीस जुकाया बुला लिया हनुमान उनके संग में अयोध्य पठाया भक्त और भगवान का फिर तो ऐसा मिलन हुआ फिर बोले स्री राम हम ये लीला रहे दिखावा अब तुम जाओ हनुमान हम बनवास को आते है पावन कथा सुनाते है बाई बरत समान जिन्हें स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान चोदाह वरस को सिरी राम जब आए है वनवास बलिवद करके सुग्रियू से फिर किये मित्र ताखाः सीता मा की खोज में निकली सब वानर सेना लंका जाने के लिए है हनुमान को चुना सिरी राम की आग्या लेकर ऐसी भरी उडारी सोयोजन का सागर लांगा और लंक नी मारी सीता माता को जा करके किया है फिर पेडा बाग उजाणा और अच्छे का कर दिया काम तमाओ सोने की लंका गुजला के राख बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भरत्य हनुमा तुम तो हो बड़े बल्यमा हे राम भरत्य हनुमा तुम तो हो बड़े बल्यमा बना किसे तू फिर कर दी है लंका नगर चढ़ाई जटे रहे स्री राम के संग में जब भी मुसीबत आई अपनी गदा से जाने कितने दानों मारे हैं स्री राम के बोल रहे मुख से जैकारे हैं लखन लाल और मेगनात में युद्ध हुआ भारी मेगनात ने जब लक्षमन को सत्ती थी मारी सुर्योत ऐसे पहले जाकर संजीवन लाएं भरत समान राम प्रभू ने भाई बत लाएं राम प्रभू तुम्हें कुस हो करके गले लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हें स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ही राम भरत हनुमान तुम तो हूँ बड़े बल्यान थे राम भक्त हनुमा तुम दो हो बड़े बल्वा लंका विजय कर लोट सभी जब योध्या आते है सिरी राम ने सबको ही उपहार भी बाटे है मोती की माला हिस्से में आपके आई है तोड़ी मोती माला दा तो तले चबाई है लंका पती विभीशन ने फिर कह दी ऐसी बाद तोड़ी मोती माला आखिर है बानर की जाद इतने कीमती मोती तुमने क्यों विखराए है क्या हिर दै में तेरे भी सियाराम समाए है फाड के सीना सियाराम का दरस कराते है पावन कथा सुनाते है पाई भरत समान जिने सियाराम बुलाते है हम कथा सुनाते है हे राम भरत्य हनुमान तुम तो हो बड़ बल्योन तेराम भरत्य हनुमान तुम तो हो बड़ बल्योन वीरों के है वीरे ये अपने महाभीर हनुमान राम भरत्य है बड़े निराले गुले और बल्योन शिरी राम की आग्या चासत पालन है करते भूत पेते और दुरजन दुष्ट भिनाम से ही डरते हे बजरंग बली रखना हम पे किरपा की छाया डी अस पालन सुमर सारता तेरा ही गुन गाया हंस राजरे लहन ने बनाया सोनो टिक चैनल सुनेगा जो भी इस गाथा को होंगे काम सफर भूजी सुरेश से लाखो भक्त भिसीस जुकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कता सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमार तुम तो हूँ बड़ बर्वार श्री गुरु चरण सरोज रज निजमन मुकुर सुधार बर नव रघुबर भिमल जसु जो दाय कुफल चार बुद्धि हीन तनु जानिके सुमिरों पवन कुमार बल बुधि विद्या देहु मोही हरहु कलेश विकार जै हनमान क्यान गुन सागर जै कपीस दिहु लोक उजागर राम दूत अतुलित बल धामा महावीर विक्रम बज रंगी कुमति निवार सुमति के संगी कंचन बरन विराज सुवेसा हानल पुंदल पुंचत तेसा हाथ बज और थजा विराज कांदे मूंज जनेईू साज चंकर सुवन के स्री नंदन पीज प्रताप महाजग वंदन विद्यावान गुणियत चातु राम काज करिवेको आतु प्रभु चरित्र सुनि वेको रसिया राम लखन सीता मन बसिया सोक्ष्म रूप धर सीयं ही दिखावा विकट रूप धर लंक जरावा वेम रूप धर असुर संगारे राम चंद्र के काज सवारे लाए संजीवन लखन जियाए श्री रगु वीर हरश उर लाए रगु पति कीमी बहुत बढ़ाए तुम मन ते भरत समभाई सहस बदन तुम रोजस गावे अस कही श्रीपति कंठ लगावे सनकादिक भ्रह्मा दिमुनीसा नारद सारद सहित अहीसा जम कुवेर दिग पाल जहाते कभी को विद कही सके कहाते तुम उपकार सुग्रीवई कीना राब विलाए राजपद दीना तुम रो मंत्र विभीशन माना लंकेश्वर भै सब जग जाना जुग सहस्त्र जो जन परभानू प्रभू मूद्र का मेली मुखमाई चल दिलांग गए अचरजनाई दुरगम काज जगत के जेते तुम महलू रह तुम लेते ते राम दुआरे तुम रखवारे भोत ना आग्या बिनु पैसारे सब सुख लहे तुमारी सरना तुम रशकता हूं को देरिना आपन तेज समारों आपे तीनों लोग हाक ते कापे भूत पिसाच निकट नहीं आवे नहावीर जब नाम सुनावे नासे रोग हरे सब दीरा यबत निरंतर हनुमत दीरा संकटते हनुमान चुड़ावे सब पर राम तपस्वी राजा तिन के काज सकल तुम साजा और मनोरत जो कोई लावे नोई हनित जीवन पलपावे चारों जुग पर ताप तुमारा है परसित जगत उजियारा साद संत के तुम रखवारे अस्ट सीधिनव निदि के दाता असबर दीन जान की माता राम रसायन तुम्रे पासा सदा रहो रगुपति के दासा तुम्रे भजन राम को पावे जनम जनम के दुख विसरावे अंत काल रगुबर पुर जाई और देवता चेतन धरई अनुमत से इसर्व सुक करई संकट कटे मिटे सब पीरा जो संने हनुमत गल पीरा जे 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 हनुमान गोसाई किपा करहूं गुर देव किनाई जो सत वार पाठ कर कोई जो यह पड़ हनुमान चली सा भोई सिदि सा की गोरी सा तुल सीतास सदारी चेरा पवन तनय संकट हरन मंगल मूर तिरू राम लखन सीता सहित पिदय वसह सुर्भू दोलो राम जे श्री राम जे श्री राम जे जे राम श्री बजरंग बली बलकारी महारूद्र के महावतारी अंजन मा के तुम हो दुलारे राम जे घर जे हो सारे कांधे मूझ जने यू साजे आधन में है गदा विराजे तन पे लाल लंगोटा थारे पज्र देह अर्तन है विशाला बली बजरंगी हनुमत बाला है परसेत इनकी गाथाई काल नेम की कथा सुनाओ कैसे मारा ये बतलाओ रामायन की गाथा प्यारी अस्तिपावन है अति सुप्रखारी राम चरन का ध्यान धरो लो बजरंग का नाम गाथा प्रालंग करता हूँ करके राम गुण का बोलो राम जे श्री राम बोलो जे जे श्री हनुमान लंका पहुची राम किसे न योग तयारी करती से न लक्षमन में गुनात दो योधा इन में अदबत योध तो होगा धरती हम बरतसों दिशाएं दोनों का बल देखते जाएं दोनों एक दूजे पर आरी तीर चले चलती है बरची में गुनात बड़ा चली ओ कपटी माया युद्ध वो करता जाएं अन्त हस वो खूद लगाएं में गुनात ने शक्ती चलाएं भूमी गिरे श्री राम के भाई भारी मुर्चा उन पर चाई राम किसी ना थी अकुलाई प्रभू राम ने गोद में लीने लखन उठाएं कैसी घड़ी ये जीवन में प्रभू राम के आई बूलो राम जे श्री राम बूलो जे जे श्री हरुमार बूलो राम जे श्री राम बोलो राम जै श्री राम बोलो जै जै श्री हनुमान विबिशन जी फिर सन्मुक आए वैद को लाओ वही बताए हनुमत चल दी से तुम जाओ वैद शुशीर को लेकर आओ हनुमान जी वैद को लाए वैद जी नाड़ी देख बताए दूर हिमाले जाना होगा संजिलगी को लाना होगा सुबा से पहले काम ये करना लक्षमन नहीं बचेंगे बरना दूर हिमाले कौन जाएगा हनुमान जी सनमक आए राम चरन में शीष नवाए बूटी लेकर मैं आओंगा मेरा मुह ना दिखलांगा देर करो ना अब जल्दी जाओ तुम हनुमान अब से तुम्हारे हाथों में तेरे राम के पान बोलो राम जे श्री राम बोलो जे जे श्री हनुमान रावन दल में खुशियां भारी लखन मरण की थी तैयारी सुबह लक्षमन मर जाएगा बूट कोई ना ला पाएगा तभी दूट ने आवत लाया अनुमान के विश समझाया बूटी लाने वो जाते हैं रामन है रुत भी आते हैं काल नेमी को फिर बुलवाया और उसे सब कुछ समझाया रूप बदल मा रग में जाना अनुमान को मार गिराना अनुमत लक्षमन मर जाएगे आदा यूद हम जीत जाएगे राम पे विजय मैं पाऊंगा काल नेमी फिर चल दिया कर चरनों में प्रनाम अनुमान को मारूंगा जब कर राम का नाम बोलो राम जे श्री राम बोलो जे जे श्री हनुमान अनुमान जी उड़ कर आते राम नाम सुन कर रुक जाते काल नेमी साधू बन आया काल नेमी के सनमुक आये साधू देखा शीश नवाये आओ हनुमत यहां पे बैटो पूते की तुम चिन का तज़ दो अनुमान जी थे चकराई यह सब जान तहच रज़ पाई राक्षस कए हम अंतर यामी अमझे सगरी बात है जानी जाओ पहले स्नान कर आओ फिर थोड़ा सा भोजन पाओ मैं यही बूठी मंगवा दूँगा आज तुम्हारा सब कर दूँगा ताल में उसने छोड़ा था ग्राह एक विशाल सोचा ग्राह बन जाएगा अनुमान का का बोलो राम जे श्री राम बोलो जे जे श्री हनुमान हनुमान बातों में आए राम नाम सोचा ये गाए फिर तो सच्चा भगत ये होगा आज हमारा ये कर देगा जोही ताल में स्नान को जाए ग्राह उने खाने को आए मुख के बीच सचीर था डाला जवत गार हुआ एक गिराला ग्राह से एक अपसरा निकली काल ने मिका सत्य बताई चर्णन में फिर शीश नवाया उनुम्दे का पल मसने पाया अनुमत सारा सच थे जाने चल दी असुर को मजा चखाने श्रान धान करके सब आए जीवित देखा अनुमत को असुर चोक ही जाए कैसे बच गया ग्राह से सोचन वो लग जाए बोलो राम जे श्री राम बोलो जे जे श्री हनुमान बोलो राम जे श्री राम बोलो जे जे श्री हनुमान विश से भरे फल इसको दूँगा जेहर किला इसे मार ही दूँगा आओ हनुमत भोजन पाओ पाना का निया सुर्था करता मरता वो बेचारा क्या करता लगे हाथ और पेर कापने हनुमत लग दे समरी पापने हनुमत ने फिर उचला पेटा और उठा भूमी पर पटका मार गदा थे प्राण निकाले जलनी हनुमत भूती लाने राक्षस ने प्रभ नाम ठगाया इसी लिए मुक्ती खल पाया काल ने मिको मार गिराया दीवो ने जे कारा लाया खुड कर हनुमत पहुच गए दूर हिमाले धाम राम काज की ने बिनू वो ही कहां विश्राम बोलो राम जे श्री राम बोलो जे जे श्री हनुमान बोलो राम जे श्री राम बोलो जे जे श्री हनुमान भूटी हनुमत समझ न पाये सारा परवत लिये उठाये संजीवन भूटी ले आये रामा दल सारा हर शाये वैद्य राज ने खोल बनाया लक्षमन जी को था पिलवाया भूटी पी कर लखन जी जागे जेकारे प्रभु राम के लागे राम ने हनुमत गले लगाए भाई भरत के समबत लाए तू है मेरा भगत निराला चंदन पिलकन महिमा गाई तेहन मान जी रहना सहाई भगतों पे किरपा बरसाना लाल तेह लाली लसे अरुधर लाल लंगूर बच्र तेह दानव दलन जै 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 कपिसूर बोलो राम जै श्री राम बोलो जै जै श्री हनुमान जै जै वीर बली हनुमान संकट काटो दया निधान जै जै वीर बली हनुमान संकट काटो दया निधान जै जै वीर बली हनुमान संकट काटो दया निधान संकट मोचन तेरा नाम पावन बाला तेरा धान संकट मोचन तेरा नाम पावन बाला तेरा धान राम के सेवक बड़े महान संकट काटो दया निधान जै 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 श्री राम जै जै श्री हनुमान तुम सा और नहीं बलवान तुम हो सकल गुणों की खान मन में बसते सीतारां कहता है ये जगत तमा जै जै वीर बली हनुमान संकट काटो दया निधान जै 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 श्री राम जै जै श्री हनुमान जै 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 श्री राम जै जै श्री हनुमान बलबुधी के तुम हो दाता राम चरन से तुम रानाता बलबुधी के तुम हो दाता राम चरन से तुम रानाता भगतों के तुम भाग्य विदाता राम भजन विन कुछ नहीं भाता भगतों के तुम भाग्य विधाता राम भजन बिन कुछ नहीं भाता जे जे वीर बली हनुमान संकट काटो दया निधान जे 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 श्री राम जे जे श्री हनुमान धन्य धन्य है अंजनीलाल तेरी महिमा अजब कमाल धन्य धन्य है अंजनीलाल तेरी महिमा अजब कमाल पवन वेग सी तेरी चाल धर धर कांपे तुमसे काल धर धर कांपे तुमसे काल जे जे वीर बली हनुमान संकट काटो दया निधान जे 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 श्री राम जे जे श्री हनुमान जहां पे गुझे राम का नाम वहां मिलेंगे श्री हनुमान जहां पे गुझे राम का नाम वहां मिलेंगे श्री हनुमान किरपा करते किरपा निधान भगती इनकी सबसे महान जे जे वीर बली हनुमान संकट काटो दया निधान जे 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 श्री राम जे जे श्री हनुमान जे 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 श्री राम जे जे श्री हनुमान तेरी क्रिपा से ग्यान है जागे तेरे सुम्विरन में प्रीती लागे तेरी क्रिपा से ग्यान है जागे तेरे सुम्विरन में प्रीती लागे शत शत नमन करूं तेरे आगे दोश कस्ट सब दूर है भागे शत शत नमन करूं तेरे आगे दोश कस्ट सब दूर है भागे जै जै वीर बली हनुमान संकट काटो दया निधान जै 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 श्री राम जै जै श्री हनुमान जै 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 श्री राम जै जै श्री हनुमान राम नाम की जपता माला बजरंगी मेरा हनुमत बाला राम नाम की जपता माला बजरंगी मेरा हनुमत बाला राम नाम की जपता माला बजरंगी मेरा हनुमत बाला राम नाम की ओड़ चदरिया राम चरण में देरा डाला राम नाम की ओड़ चदरिया राम चरण में देरा डाला राम की सेवक बड़े मान संकट काटो दया निधान जै जै वीर बली हनुमान संकट काटो दया निधान जै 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 श्री राम जै जै श्री हनुमान जै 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 श्री राम जै जै श्री हनुमान राम नाम में हो मतवाला नाच रहा अंजनी का लाला राम नाम में हो मतवाला नाच रहा अंजनी का लाला राम नाम में हो मतवाला नाच रहा अंजनी का लाला रूप तुम्हारा बड़ा विशाला सब के दुखडे हरने वाला रूप तुम्हारा बड़ा विशाला सब के दुखडे हरने वाला रूप तुम्हारा बड़ा विशाला सब के दुखडे हरने वाला जै जै वीर बली हनुमान संकट काटो दया निधान जै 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 श्री राम जै जै श्री हनुमान तेरे अदबुत खेल निराले पल में क्या से क्या कर डाले तेरे अदबुत खेल निराले पल में क्या से क्या कर डाले भक्त जनों के तुम रखवाले खोलते हो किसमत के ताले भक्त जनों के तुम रखवाले खोलते हो किसमत के ताले राम के सेवक बड़े माहन संकट काटो दया निधान जै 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 श्री राम जै जै श्री हनुमान आए है हम शर्ण तुमारी रखना अनुमत लाज हमारी आए है हम शर्ण तुमारी रखना हनुमत लाज हमारी आए है हम शर्ण तुमारी रखना हनुमत लाज हमारी महिमा गाते सब नर्णारी तुम साना कोई हितकारी महिमा गाते सब नर्णारी तुम साना कोई हितकारी महिमा गाते सब नर्णारी तुम साना कोई हितकारी जै जै वीर बली हनुमान संकट काटो दया निधान जै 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 श्री राम जै जै श्री हनुमान जै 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 श्री राम जै जै श्री हनुमान हन्स राज तेरा गुण गाए चर्णों में तिर शीष जुकाए हन्स राज तेरा गुण गाए चर्णों में तिर शीष जुकाए हन्स राज तेरा गुण गाए चर्णों में तिर शीष जुकाए हन्स राज तेरा गुण गाए चर्णों में तिर शीष जुकाए जिसपे तू किर पाबर साए उसका सफल जीवन हो जाए जिस पे तू किरपा बरसाए उसका सफल जीवन हो जाए राम के सेवक बड़े महान संकट काटो दयानिधान जै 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 श्री राम जै जै श्री हनुमान जे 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 शी राम, जे जे शी हनुवान जे शी राम, जे हनुवान जे शी राम, जे हनुवान जे शी राम, जे हनुवान शीरी राम के से वक त्यारे जे शी राम, जे शी राम मिलके किर्टन गाओ सारे जेशी राम, जेशी राम, तुमसा देव नहीं कोई दूजा, जेशी राम, जेशी राम, चार यउगों में होती पूजा, जेशी राम, जेशी राम के सेवक त्यारे, मिलके किर्टन गाओ सारे कूद गए थे जब गड़ लंका राम नाम का बाजा डंका शीता जी की आख के तारे अंजनी मा के राज दुलारे शिरी राम के सेवक प्यारे मिलके किर्टन गाओं सारे बल बुधी के तुम हो दाता राम भजन से तुम रानाता राम भगत हो तुम मत वाले तेरे जग में खेल निराले शिरी राम के सेवक प्यारे मिलके किर्टन गाओं सारे संकट मोचन मंगल कारी वीर धीर योदा बलकारी राम छवीर दे में प्यारी भगत जनों के तुम हितकारी शिरी राम के सेवक प्यारे मिलके किर्टन गाओं सारे सबके संकट हरने वाले जैशी राम छेशी राम तेव बड़े ही बोले भाले जैशी राम जैशी राम गुंज रहे तेरे जैकारे जैशी राम जैशी राम पल में करते वारे न्यारे जैशी राम जैशी राम शिरी राम के सेवक प्यारे जैशी राम जैशी राम हाथों में खड़ता लूठाए राम धुनी में नाचता जाए जैशी राम जैशी राम जैशी राम जो भी तेरा ध्यान लगाए जैशी राम जैशी राम रोग दोश सब दूर भगाए जैशी राम जैशी राम शिरी राम के सेवक प्यारे जैशी राम जैशी राम मिलके किर्थन गाओं सारे बलबीरा तुम हो ब्रह्मचारी तेरी महिमा है बड़ी भारी रोम रोम में राम बसाए शरी राम बिन कुछ नहीं बाए शरी राम के सेवक त्यारे मिलके किर्टन गाओं सारे जैशी राम जैशी राम जैशी राम जैशी राम जैशी राम भोले शंकर के अवतारे किस विद पूजा करूं तिहारे मैं तो हूँ मुरक अग्यानी तुमसे बड़ा न कोई ग्यानी शिरी राम के सेवक प्यारे मिलके किर्टन गाओ सारे दीन हीन पर किरपा कर दो हाथ शीश पर मेरे धर दो जैशी राम जैशी राम जैशी राम जन्म जन्म तेरे गुड़ाओं जैशी राम जैशी राम हम सागर से फिर तर जाओं जैशी राम जैशी राम शिरी राम के सेवक प्यारे जैशी राम जैशी राम भूत प्रेत को दूर बगाए पल में संकट दूर हो जाए जैशी राम जैशी राम हंस राज पर किरपा तेरी जैशी राम पूजा करो स्विकार मेरी जैशी राम जैशी राम के से वक प्यारे जैशी राम जैशी राम मिलके किर्टन गाओं सारे जैशी राम जैशी राम मिलके किर्टन गाओं सारे जैशी राम पजय जीरों